क्लास एट्थ सोशल साइंस यानी कि जो SST है उसका हम लोग सैम्पल पेपर देखने वाले हैं। ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा अगर आप अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो सैम्पल पेपर में जो क्वेश्चंस आते हैं ना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। एक्चुअली ये केवी का एक प्रीवियस ईयर का पेपर है, तो जो भी इसमें क्वेश्चन पूछे गए हैं ना वो बहुत ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो देखते हैं सेक्शन ए जो है उसमें एमसीक्यूज़ आप लोगों के आते हैं। तो जो पहला क्वेश्चन है सेक्शन ए का वो है कि Tipu Sultan sword was made of. तो टीपू सुल्तान जो थे उनकी सॉर्ड यानी कि जो उनकी तलवार थी वो किसकी बनी हुई होती थी। तो देखो यहाँ पे साइड में ना आपको आंसर्स अवेलेबल हैं और ताकि आपका फटाफट जो है टाइम ना वेस्ट हो और फटाफट हम करते जाएँ। तो जो इसका आंसर है कि टीपू सुल्तान की सॉर्ड यानी कि उसकी जो तलवार है वो किसकी बनी हुई थी, तो आंसर हो जाएगा इसका बी यानी कि वुड्स, वुड्स की तलवार टीपू सुल्तान की बनी हुई थी। क्वेश्चन नंबर टू है द बुक श्री पुरुष तुलना। तो ये जो किताब है स्त्री पुरुष तुलना ये किसने लिखी है? तो स्त्री पुरुष तुलना ये किताब लिखी है ताराबाई शिंदे ने। तो किसने लिखी है स्त्री पुरुष तुलना? ये लिखी है ताराबाई शिंदे ने। नेक्स्ट देखिए dash was the first governor general. India का फर्स्ट गवर्नर जनरल कौन थे? फर्स्ट इंडियन गवर्नर जनरल। देखो फर्स्ट गवर्नर जनरल तो ब्रिटिशर थे, मगर जब हमारा देश आज़ाद हो गया, हमारे देश की आज़ादी के बाद हमारे फर्स्ट गवर्नर जनरल कौन बने? तो dash was the first Indian governor general. तो इसका आंसर है सी राजगोपालचारी। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन है which of the following is a private sector industry. तो प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्री इनमें से कौन सी है? तो देखो H A L Hindustan Aeronautics ये जो है वो सरकारी है, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया भी सरकारी है, और एन टी पी सी यानी कि national power national thermal power corporation ये भी सरकारी है। तो हमसे पूछा गया है प्राइवेट सेक्टर यानी कि प्राइवेट इंडिविजुअल की कौन सी है, तो टाटा पावर, टाटा पावर या टाटा आयरन एंड स्टील ये टाटा ग्रुप की कंपनी है, ये एक प्राइवेट सेक्टर की इंडस्ट्री है। तो ये हो गया आंसर। नेक्स्ट देखिए जो क्वेश्चन है एमसीक्यू का ही है, उसमें हमें पूछा गया है कि Jamshedpur lies on the bank of dash river. Jamshedpur कौन सी नदी पर पड़ता है? तो देखो जमशेदपुर जो है वो सुबर्ण रेखा, सुबर्ण रेखा नदी के किनारे जमशेदपुर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है which of the three main which are the three main factors that cause pollution change. तो सॉरी पॉल्यूशन नहीं है, what are the three main factors that cause population change. Population होती है हमारी आबादी, तो हमारी आबादी में जो बदलाव आता है वो किस किस वजह से आता है? तो B option is correct, birth, death and migration. तो जन्म, मृत्यु और माइग्रेशन। माइग्रेशन का मतलब होता है किसी व्यक्ति का एक स्थान से दूसरे स्थान की तरफ को जाना। तो इससे पॉपुलेशन कैसे बदलती है? देखो गांव से इंसान शहर की तरफ को चला गया तो गांव की पॉपुलेशन कम हो गई और शहर की पॉपुलेशन ज़्यादा हो गई, ये होता है माइग्रेशन। तो तीन फैक्टर्स जो कि पॉपुलेशन जिसकी वजह से चेंज होते हैं वो होते हैं बर्थ, डेथ और माइग्रेशन। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, who decides whether a person is a guilty और नॉट। कौन डिसाइड करता है कि पर्सन गिल्टी है या नहीं? तो देखो ये काम करने का डिसीजन कौन लेता है? जज लेते हैं कि भाई कोई पर्सन अपराधी है या नहीं। What are minorities? Minorities क्या होती हैं? तो देखो कम्युनिटी स्मॉल इन नंबर, जो कम्युनिटी थोड़ी कम संख्या में होती है उसको हम लोग माइनॉरिटी बोलते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, who guarantees the right to education for all children between age of sixteen to fourteen years. तो राइट टू एजुकेशन छः से फोर्टीन साल की एज के बच्चों को कौन गारंटी करता है? हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन गारंटी करता है राइट टू एजुकेशन को। भोपाल गैस ट्रेजेडी कौन से वर्ष में हुई थी? तो देखो भोपाल गैस ट्रेजेडी जो है वो 1984, ऑप्शन ए इसमें करेक्ट हो जाएगा। 1984 में भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी। अब देखो बी है आइडेंटिफिकेशन एंड क्लासिफिकेशन, ये सेक्शन ए के क्वेश्चंस थे। अब सेक्शन बी पे हम लोग आ गए हैं। तो सेक्शन बी का जो पहला क्वेश्चन है, what is meant by population composition. अब भाई ये वाले क्वेश्चंस ना बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी आपके एग्जाम में आएंगे। What is meant by population composition, तो पॉपुलेशन कॉम्पोजिशन क्या होती है? तो देखो आंसर हो गया पॉपुलेशन कॉम्पोजिशन का, the structure of population with various respects like age, sex, literacy, occupation, health facility, economic condition, etc. is called population composition. तो population composition क्या होती है कि भाई किसी की जो हमारी population की हम लोग composition करते हैं कि भाई इस एरिया की पॉपुलेशन में कितने लोग रहते हैं, वो कैसे, कि उनकी उम्र क्या है, वो औरत है आदमी है, उनका लिटरेसी रेट क्या है, भाई कितने पढ़े लिखे हैं, वो क्या काम करते हैं, उनकी हेल्थ को कितनी, मतलब वहाँ पर हॉस्पिटल्स वगैरह कितने हैं, इकोनॉमिक कंडीशन कैसी है, वहाँ के लोग अमीर हैं गरीब हैं, ये सारी की सारी चीज़ें मिलकर के हम पॉपुलेशन कॉम्पोजिशन बनाते हैं। What is life expectancy? Life expectancy क्या होती है? तो आंसर है life expectancy is the number of years an average person can expect to live based on data. तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी होती है number of years an average person can expect to live, मतलब एक इंसान हमारे देश में या फिर किसी भी पर्टिकुलर देश में कितने वर्ष तक जिएगा, वो उसकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी होती है। मतलब जैसे हमारे देश में लगभग सिक्सटी सेवन ईयर्स है कि एक बच्चा जो पैदा हुआ है उसकी उम्मीद है कि वो सिक्सटी सेवन ईयर्स तक जी सकता है, तो ये लाइफ एक्सपेक्टेंसी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, ध्यान से इनको देखिए। What are the main factors which influence location of industry? हमारे देश में इंडस्ट्री की लोकेशन को मैटर करने वाले कौन से फैक्टर्स होते हैं, किस किस वजह से किसी जगह पर इंडस्ट्री लगती है। तो देखो the location of industry is affected by availability of raw material, land, water, labour, power, capital, transport and market. ये क्वेश्चन ना आपके एग्जाम में देख लेना पक्का आएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। This question is very very important. Which are the main factors which influence location of an industry? तो लोकेशन ऑफ एन इंडस्ट्री को कौन कौन से फैक्टर इन्फ्लुएंस करते हैं? Raw material, land, water, labour, power, capital, transport and market. Next question है, what where were classes held under the system of pathshalas? पाठशाला के सिस्टम जो होता था उसमें क्लासेस कहाँ पर होती थी? तो आंसर है, देखो यहाँ पर आंसर लिखा है, classes were held under a banyan tree और in the corner of a village shop और टेम्पल और एट गुरुज होम। या तो गुरु के घर पर होती थी, या फिर बरगद के पेड़ के नीचे होती थी, या फिर किसी शॉप के किनारे, या फिर मंदिर के प्रांगण में होती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन 15 है, the world population has grown very rapidly, why? तो दुनिया की पॉपुलेशन बहुत तेज़ी से बढ़ी है, ऐसा क्यों? तो देखो आंसर है इसका, the world population has grown very rapidly due to the advancement in science and technology that in turn resulted in increased food production and development in healthcare facility. All this has helped in reducing death rate. तो डेथ रेट जो है हमारे देश में या फिर पूरी दुनिया में कम क्यों हुआ है? क्योंकि देखो एक तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने बहुत ज़्यादा एडवांसमेंट कर ली है, जिसकी वजह से हम लोग अब ज़्यादा खेती कर पाते हैं, ज़्यादा खाना उगा पाते हैं, हमारे मेडिकल सिस्टम काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो गया है जिससे हम लोगों की जान बचा पाते हैं। इस वजह से वर्ल्ड की पॉपुलेशन बहुत ही तेज़ी से बढ़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, What are the different reason people had for not sending school girls to school? यानी कि कौन कौन से रीजंस हैं जिसकी वजह से लोग जो हैं लड़कियों को स्कूल नहीं भेजते हैं। तो देखो इसका आंसर है देयर वर द रीजंस, मतलब काफ़ी सारे रीजंस हैं जिसकी वजह से लड़कियों को स्कूल नहीं भेजा जाता था पहले ज़माने में, अभी भी नहीं भेजते हैं कुछ लोग। They fear that school would take girls away from home. भाई स्कूल जाएंगी ना लड़कियां तो लड़कियां तो है बिल्कुल ही स्कूल की हो जाएंगी, बिगड़ जाएंगी। School will prevent them from doing their domestic duties, अपने घर के काम लड़कियां नहीं करेंगी फिर गर्ल्स स्कूल जाएंगी तो। Girls had to travel through public places in order to reach school, अलग अलग जगहों से लड़कियों को गुजरना पड़ता है जब स्कूल जाती हैं तो वो अच्छा नहीं माना जाता था पहले। Travelling to school would have a corrupting influence them, लड़कियाँ बिगड़ जाएंगी स्कूल जाएंगी तो। They felt that girls should stay away from public spaces, लड़कियों को भीड़ भाड़ के इलाकों या फिर जो कॉमन इलाके होते हैं उनसे दूर रहना चाहिए, लड़कियों को घर में रहना चाहिए, ऐसे लोग सोचते हैं इस तरीके की चीज़ें जो बच्चियों को स्कूल नहीं भेजना चाहते। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is called the father of Indian constitution? तो doctor B R Ambedkar is known as the is called father of Indian constitution. Who started schools for Muslim girls in Patna and Calcutta? Patna और कलकत्ता में मुस्लिम बच्चियों के लिए स्कूल किसने स्टार्ट किए? तो इसका आंसर है बेगम Ruqaiya Sakhawat Hussain started schools for Muslim girls in Patna and Calcutta. तो बेगम रुकैया शखावत हुसैन ने स्टार्ट किए थे स्कूल मुस्लिम गर्ल्स के लिए पटना और कलकत्ता में। नेक्स्ट है, why did Gandhi ji choose to break the salt law? Gandhi ji ने सॉल्ट लॉ क्यों तोड़ा? तो देखो इसका आंसर है, the salt march related the general desire of freedom to specific grievance shared by everybody and thus did not divide rich and poor. Hence, in 1930, Gandhiji declared that he would lead a march to break the salt law. तो गांधी जी ने देखा कि भाई नमक एक ऐसी चीज़ है जो अमीर भी खाता है गरीब भी खाता है। अब अमीर और गरीब दोनों को ये मुद्दा इफेक्ट करता है और सॉल्ट पे तो टैक्स होना ही नहीं चाहिए, इसीलिए उन्होंने सॉल्ट को चुना अपने आंदोलन के लिए। क्वेश्चन ट्वेंटी है, what is the role of police in the criminal justice system? Criminal justice system जो होता है, यानी कि अपराध होते हैं या फिर सज़ा मिलती है या न्याय मिलता है, उसके लिए पुलिस की क्या इंपॉर्टेंस है? तो in criminal justice system the police play the role of investigating the case and arresting the accused. तो केस को इन्वेस्टिगेट करना और एक्यूज्ड को अरेस्ट करना, ये काम होता है पुलिस का। नेक्स्ट क्वेश्चन 21 है, why are most of the private hospitals and private school located in major cities and not in towns और रूरल एरियाज? तो ज़्यादातर बड़े बड़े हॉस्पिटल और अच्छे अच्छे स्कूल जो होते हैं वो शहरों में होते हैं, गाँव में क्यों नहीं होते? तो देखो इसका जो आंसर है, most of the private schools and hospitals are located in the cities rather than in rather than in town or villages, since their sole motive is maximum profit. The services they offer are costly and are affordable only by the affluent dwellers in the city. तो देखो जो ज़्यादातर प्राइवेट हॉस्पिटल होते हैं, प्राइवेट स्कूल होते हैं, उनका काम क्या होता है? उनका काम होता है प्रॉफिट कमाना, मुनाफा कमाना। शहरों में अमीर लोग रहते हैं, अमीर लोग वो हॉस्पिटल जाएंगे तो वो बढ़िया बिल पे कर पाएंगे, अमीर लोग प्राइवेट स्कूल्स में पढ़ाएंगे अपने बच्चों को, तो शहरों में अमीर लोग होते हैं, इसलिए जो प्राइवेट स्कूल और प्राइवेट हॉस्पिटल होते हैं वो शहरों में ही होते हैं। आ, नेक्स्ट देखिए, what are public facilities. Public facilities क्या होती हैं? तो essential facility that need to be provided for everyone like health care, sanitation, electricity, schools and colleges etcetera that are also necessary are known as public facility. तो पब्लिक फैसिलिटी जो सबके लिए ज़रूरी है, जैसे कि हॉस्पिटल, साफ सफाई, बिजली, स्कूल, कॉलेज, ये सब पब्लिक फैसिलिटी होती हैं। नेक्स्ट है, what does the right against exploitation say? तो राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन क्या कहता है? तो आंसर है, the right against exploitation says that no one can be forced to work for low wages और under bondage. Right against exploitation ये कहता है कि भाई किसी से आप ज़बरदस्ती काम नहीं करा सकते बिना पैसे के या फिर कम पैसे दे करके, अगर कोई काम नहीं करना चाहता आप किसी से ज़बरदस्ती काम नहीं करवा सकते हो। नेक्स्ट है, on the political outline map of India mark the, अब ये मैप आ जाए तो अमृतसर, डांडी, चौरी चौरा, पुणे, ये आपको ना लोकेट करना है मैप में। तो यहाँ पर आंसर दे रखा है कि अमृतसर कहाँ पर है, अमृतसर पंजाब में है। तो देखो पंजाब ये रहा, इंडिया का मैप हम लोग देख लेते हैं, ये रहा पंजाब, और पंजाब में क्या है, पंजाब में है अमृतसर। ये देखो यहाँ पे है पंजाब, और पंजाब में चंडीगढ़ भी है और अमृतसर भी आप यहाँ पर मार्क कर सकते हो।
फिर है डांडी, डांडी यात्रा कहाँ हुई थी? गुजरात में, तो आप गुजरात का मार्क करके यहाँ पर डांडी लिख देंगे। चौरी चौरा, चौरी चौरा हुआ था उत्तर प्रदेश में, तो उत्तर प्रदेश में मार्क करके आप चौरी चौरा लिख देंगे। नेक्स्ट है पुणे, पुणे कहाँ है? पुणे महाराष्ट्र में है, तो आप पुणे यहाँ पर लिख देंगे। नेक्स्ट है Salem iron and steel industry, तो Salem iron and steel industry देखो तमिलनाडु में है। Durgapur iron and steel industry West Bengal में है। कोयम्बटूर तमिलनाडु में है और इंदौर कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। तो Salem iron and steel industry कहाँ है? Salem iron and steel industry है तमिलनाडु में, Salem iron and steel industry. फिर दुर्गापुर जो है स्टील इंडस्ट्री कहाँ पर है? वेस्ट बंगाल, ये रहा वेस्ट बंगाल, यहाँ पर आप मार्क कर दोगे दुर्गापुर स्टील इंडस्ट्री, ठीक है, दुर्गापुर स्टील इंडस्ट्री यहाँ पर मार्क कर दोगे। कोयम्बटूर, कोयम्बटूर फिर से जो है कोयम्बटूर कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री कहाँ पर है? कोयम्बटूर भी तमिलनाडु में है, तो कोयम्बटूर आप लोग तमिलनाडु में फिल कर दोगे। फिर उसके बाद इंदौर कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री, तो इंदौर कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में, तो यहाँ पे आप Indore cotton textile industry fill कर दोगे। तो ये हम लोगों ने क्लास एट्थ का SST का सैम्पल पेपर देखा। होपफुली वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरीके के वीडियोस डेली देखने के लिए ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर करें। Thank you.